उधर मोदी सरकार टू के कार्यकाल का एक साल पूरा होने पर अब हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने चंडीगढ़ से हमारे संवाददाता पवन सिवर से खास बातचीत की। सुनाते हैं आपको क्या कुछ कहा उन्होंने।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व के दूसरे कार्यकाल का एक साल पूरा होने पर बीजेपी केंद्र सरकार के तमाम फैसलों को लेकर लोगों के बीच जा रही है और इसी कड़ी में पंचकूला में एक वर्चुअल रैली हरियाणा भाजपा करने जा रही है। और पंचकूला में होने वाली इस रैली पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष और पंचकूला के विधायक ज्ञानचंद गुप्ता मौजूद हैं। गुप्ता जी, एक वर्चुअल रैली आपके विधानसभा क्षेत्र में, आपके जिले में होने जा रही है। इस रैली की तैयारियां किस तरीके से की गई है और कितने लोग इस रैली के जरिए आप कितने लोगों को संबोधित करने वाले हैं और कौन नेता पहुंच रहे हैं?
देखिए, देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के दूसरे कार्यकाल का पहला साल एक सफल साल के रूप में पूरा हुआ है और इस साल के अंदर बहुत बड़े-बड़े निर्णय जो सालों साल से अपेक्षित थे वो निर्णय लिए गए, जिनमें चाहे वो राम मंदिर निर्माण का था, धारा 370 खत्म करने का था, नागरिक कानून के अंदर, नागरिकता कानून के अंदर संशोधन का मामला था, तीन तलाक का मामला था, ऐसे बहुत सारे निर्णय एक साल के अंदर ही हुए। तो उन सभी उपलब्धियों को जो पिछले एक साल की उपलब्धियां हैं नरेंद्र मोदी जी की, और आत्मनिर्भर भारत, हम इसको अपने भारतवर्ष को आत्मनिर्भर बनाने के लिए क्या-क्या करने जा रहे हैं, इन विषयों के ऊपर पूरे देश के अंदर वर्चुअल रैलीज की जा रही हैं। स्थान स्थान के ऊपर हरियाणा प्रदेश के अंदर भी पहली जो रैली है वो पंचकूला से, पंचकूला के अग्रवाल भवन में इस रैली का आयोजन किया जा रहा है। लगभग तीस हजार लोगों को इस रैली का लिंक के साथ जोड़ा जाएगा और लाखों लोग इस रैली को, रैली के माध्यम से जो हमारे नेता हैं श्री डॉक्टर अनिल जैन जी और तोमर जी और मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी, सुभाष बराला जी जो हमारे प्रदेश अध्यक्ष हैं, ये सब लोग इस रैली को संबोधित करेंगे।
जी गुप्ता जी, इसके साथ ही जो पंचकूला में आपकी वर्चुअल रैली हो रही है, इसके साथ साथ पंचकूला में कई डेवलपमेंट की योजनाएं आपने शुरू की है, तो क्या आप उम्मीद करें कि पंचकूला में जब घुसते हैं चंडीगढ़ ट्राई सिटी से निकलकर तो ये एहसास हो जाता है कि आप हरियाणा में आ गए हैं या फिर पंचकूला में आ गए हैं? आप पंचकूला की तस्वीर ऐसी बदलने का आप प्रयास कर रहे हैं क्या, जैसे मोहाली डेवलपमेंट, जिस तरह से मोहाली में डेवलपमेंट है या फिर चंडीगढ़ में जिस तरीके से विकास है, सड़कें हैं, साइकिल ट्रैक है या और तमाम तरह के जो डेवलपमेंट है, वैसी पंचकूला में भी नजर आएंगे क्या?
देखिए पवन जी, मैंने शुरू से ही मेरा प्रयास रहा है कि पंचकूला जो है वो एक सुंदर शहर बने और उस शहर को सुंदर बनाने के लिए हमने बहुत सारे निर्णय भी लिए।
जी। जी।
जैसा कि जो हमारे राउंड अबाउट्स हैं उनको ब्यूटीफाई करने का निर्णय लिया।
जी
शहर के अंदर एंट्री के ऊपर ही ये लोगों को अनुभव हो कि हम पंचकूला शहर के अंदर आ रहे हैं, जा पंचकूला शहर के अंदर प्रवेश कर रहे हैं, तो वहाँ एंट्री गेट्स बनाने का हमने निर्णय लिया। छः एंट्री गेट्स जो हैं वो बनने जा रहे हैं, उसमें से दो बन करके तैयार हो गए हैं, तीसरा IT park के ऊपर अंडर कंस्ट्रक्शन है और छः जो हैं वो गेट यहाँ पर बनने वाले हैं। इसके साथ साथ ही हम साइकिल शेयरिंग की स्कीम लेकर के आए और अब जो साइकिल ट्रैक जो है, जो नॉन मोटराइज्ड व्हीकल्स के लिए ट्रैक बनने जा रहा है, आठ किलोमीटर का ये पच्चीस किलोमीटर का ट्रैक है, आठ करोड़ रुपए की लागत से ये ट्रैक जो है सभी जो बड़ी सड़कें हैं उनके साथ हम इसको बनाने जा रहे हैं। इसके अलावा शहर को और सुंदर बनाने के लिए सड़कों का निर्माण कार्य जो कोविड के कारण, कोरोना के कारण एक बार रुक गया था, उसके ऊपर भी हमने फोकस किया है और बहुत बड़ी सड़कें जो हैं उनका निर्माण कार्य शुरू हो चुका है।
जी। तो सर, जिस तरीके से मोहाली डेवलप हुआ है चंडीगढ़ के साथ लगता हुआ, जिस तरह से मोहाली की सुविधाएं हैं, मोहाली की डेवलपमेंट है, उस तर्ज पर अब पंचकूला में आपने पहले भी पिछले कार्यकाल में भी आप लगातार काम करते रहे, अब आपने फिर शुरुआत की है, तो एक, एक नज़र आएगा डेवलपमेंट इस तरह से काम करेंगे?
देखिए, बिल्कुल आपको नज़र आएगा। और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि हमारे मुख्यमंत्री आदरणीय मनोहर लाल जी ने भी अभी जो एक रैली के अंदर ये घोषणा की कि पंचकूला किसी भी क्षेत्र में चंडीगढ़ और मोहाली से पीछे नहीं रहेगा।
जी। जी। जी।
उस इसके अंदर वो सभी सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी जो मोहाली के अंदर हैं।
जी।
तो मैं समझता हूं कि जब मुख्यमंत्री जी इस प्रकार का संदेश दे रहे हैं और उनका प्रयास है कि पंचकूला को सुंदर शहर बनाया जाए, तो निश्चित तौर पर पंचकूला जो है साफ और सुंदर शहर बनेगा।
जी। तो ये हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष और पंचकूला के विधायक ज्ञानचंद गुप्ता हमारे साथ थे, जिन्होंने जानकारी दी है कि वर्चुअल रैली पंचकूला में हो रही है और तीस हजार लोगों को लिंक उपलब्ध करवाया जाएगा और लाखों लोग जो है वो इस रैली से जुड़ेंगे। साथ ही पंचकूला की डेवलपमेंट को लेकर भी खाका तैयार किया गया है। साइकिल ट्रैक जो है वो 25 किलोमीटर में 8 करोड़ की लागत से बनेगा। इसके अलावा तमाम योजनाएं पंचकूला के विकास के लिए शुरू की गई है। वीडियो जर्नलिस्ट विजेंद्र सिंह के साथ पवन सिंह, जनता टीवी, चंडीगढ़।